जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है ओबद्दाह की पुस्तक, उसका पहला अध्याय और उसका सत्रहवां और अठारहवां वचन। वचन कहता है, परंतु सिय्योन पर्वत पर ही कुछ लोग बचे रहेंगे और वो पवित्र होगा, और याकूब का घराना अपने निज भागों का अधिकारी होगा। तब याकूब का घराना आग और यूसुफ का घराना ज्वाला होगा, परंतु ऐसाव का घराना भूसा होगा। वे उसमें आग लगाकर उनको भस्म कर देंगे, यहां तक कि ऐसाव के घराने का कोई नहीं बचेगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है और ज्ञान है और बुद्धि है। धन्यवाद परमेश्वर। दोस्तों, ये वचन क्या बताता है? यहां पर तीन लोगों की बात हो रही है, याकूब, यूसुफ और ऐसाव। अगर हम देखें और Bible पढ़ें और इतिहास की तरफ अगर अपना मुंह मोड़ें तो हम जानेंगे कि याकूब जो एक धोखेबाज था, लेकिन फिर भी उसने परमेश्वर को खोजना चाहा। वो परमेश्वर को खोजता रहा, परमेश्वर के चरणों में रहा, वो परमेश्वर के योग्य बनने की कोशिश करता रहा, यहां तक कि उसने परमेश्वर के संग कुश्ती लड़ी और परमेश्वर ने उसे जीतने का मौका दिया। दोस्तों, हम किस तरीके से परमेश्वर को खोजते हैं, हम किस तरीके से परमेश्वर को अपने जीवन में पाते हैं, हम किस तरीके से परमेश्वर के करीब रहना चाहते हैं, हमारा नजरिया क्या है? हालेलुया। ऐसा जिसको परमेश्वर ने दर्शन दिया था कि वो उसके साथ है, परमेश्वर ने दर्शन दिया था कि वो उससे प्यार करता है, परमेश्वर ने वाचा बांधी थी कि यूसुफ मैं तेरे साथ हमेशा रहूंगा, कभी तुझे नहीं छोड़ूंगा, और उस वाचा को, उस दर्शन को यूसुफ ने अपना बना लिया था। उसके भाइयों ने उसे बेच दिया, उसने गुलामी की जिंदगी जी, उसने जेल गया, उसने हर तरीके की मुसीबतों का सामना किया, लेकिन परमेश्वर के दर्शन को नहीं छोड़ा, उस विश्वास को नहीं छोड़ा, उस प्यार को नहीं छोड़ा, उस वाचा को नहीं तोड़ा जो परमेश्वर के द्वारा उसने बांधी थी। और एक दिन ऐसा आया कि यूसुफ को परमेश्वर ने मिस्र का प्रधानमंत्री बना दिया और उसके द्वारा आजादी दी। हालेलुया। दोस्तों, ऐसाव कौन था? ऐसाव याकूब का बड़ा भाई था। हालेलुया। परमेश्वर ने उसे अधिकार दिया था, परमेश्वर ने पहलौठेपन का अधिकार दिया था, परमेश्वर ने उसे बड़े भाई होने का अधिकार दिया था। लेकिन ऐसाव ने क्या किया? ऐसाव ने अपने शरीर के सुख के लिए उस अधिकार को बेच दिया, उस अधिकार का मूल्य नहीं समझा, उसकी कीमत नहीं जानी। और Bible बताती है कि परमेश्वर ने उस अधिकार, उस ऐसाव को पूरी तरीके से अपने आशीष से निकाल दिया, उसके ऊपर से अपने आशीष को निकाल दिया। हालेलुया। दोस्तों, आज हमारा संग क्या हो रहा है? हमें परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा आशीष दिया है, हमें परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा अधिकार दिया है। वो अधिकार जो सामर्थ्य है, वो अधिकार जो शैतान पर रखता है, वो अधिकार जो शैतान को नेस्तनाबूद कर सकता है, वो अधिकार जो स्वर्ग की उपस्थिति को धरती पर ला सकता है, वो अधिकार जो परमेश्वर का है, वो अधिकार जो परमेश्वर के सामर्थ्य के द्वारा हमारे अंदर निहित है, उस अधिकार का हम मूल्य नहीं समझते हैं दोस्तों, वो मूल्य नहीं समझते हैं, क्योंकि वो अधिकार अगर हमारे अंदर है तो हमें उस अधिकार के द्वारा चलना है। आदम ने भी उस अधिकार का मूल्य नहीं समझा और उसने दोष लगाया। आदम ने उस अधिकार का मूल्य नहीं समझा और उस, उस सर्प की बात मानी। अगर वो अधिकार आदम को याद होता, अगर वो अधिकार आदम को याद होता कि जो सांप है, ये जो जानवर है, ये मेरे निहित है, मैं इसको आज्ञा दूंगा और वो यहां से जाएगा, लेकिन आदम ने उस अधिकार का उपयोग नहीं किया। हम भी अपने अधिकारों का उपयोग नहीं करते हैं। मुसीबतें आती हैं, संकट आते हैं, हमारे जीवन में कई प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन हम डरते हैं, हम डर जाते हैं, हम डर जाते हैं और परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं। परमेश्वर कहता है नहीं, मुझसे प्रार्थना मत करो, जो अधिकार मैंने तुम्हें दिया उसका उपयोग करो, जो अधिकार मैंने तुम्हें दिया है यीशु मसीह के नाम से उसका उपयोग करो और शैतान को अपने जीवन से निकालो। लेकिन हम उस अधिकार को भूल जाते हैं। दोस्तों, हमें अपने अधिकार को नहीं भूलना है। यहां पर अधिकारों की बात हो रही है। याकूब का अधिकार, यूसुफ का अधिकार, ऐसाव का अधिकार। कितने लोगों ने उस अधिकार का उपयोग किया, कितने लोगों ने परमेश्वर की वाचा को समझा, कितने लोगों ने परमेश्वर के प्यार और उसकी योजना को अपने जीवन में बसा लिया। यही परमेश्वर चाहता है मेरे भाई, मेरे दोस्त, कि हम उसकी वाचा, उसके, उसके साथ चलें, उसको ढूंढें, उसके करीब रहें और जो अधिकार उसने हमें दिया है, जो प्रभुता करने के लिए उसने हमारे मन में, हमारे आत्मा को दृढ़ किया है, उसके अनुसार अपने जीवन को चलाएं और हम विजयी बनें। इस धरती पर रहते हुए हमें स्वर्ग का अनुभव करना है। स्वर्ग तो हमें मिलेगा, स्वर्ग तो हमें मिलेगा, लेकिन परमेश्वर चाहता है कि मेरे बच्चे जो नई सृष्टि में है, इस धरती पर रहते हुए स्वर्ग का अनुभव करें। हालेलुया। आजादी का अनुभव करें, सुख का अनुभव करें, चंगाई का अनुभव करें, शांति का अनुभव करें, और यही परमेश्वर की इच्छा है। तो दोस्तों आइए आज हम अहद करते हैं, वाचा बांधते हैं कि हम ऐसाव नहीं, हम याकूब बनेंगे, हम यूसुफ की तरह लड़ेंगे और अपनी शांति, अपने अधिकार के लिए, अपनी वाचा के साथ, परमेश्वर के साथ रहते हुए उसकी उपस्थिति का आशीष पाएंगे। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थी नाम से मांगते हैं, धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की। आमीन, आमीन।